नमस्कार बिहार नुजमा आपका स्वागत है मैं रतन सिन भारती अज़ हम बात करेंगे असानी तुफान को लेकर बिहार के कई जिलों में बारिस की सुरुआत हो गई है बता दें कि यह मौनसून से पहले की बारिस है बता दें कि बंगाल की खाड़ी में प्री मौनसून चक जरूर हो गया है इसके बाद से यह भी कहा जा रहा है कि 11 और 12 माई को परदेश के पूर्वी और दक्षनी हिस्ते में आंधी के साथ बारिस होने की पूरी समभावना जताई गई है मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह भी बताया गया है कि पूर्व सब्हाने की पूरी शंभावना रहने की बीकरत के बीहार के क्यिस्तों में वारिस होने की स्भावना जताई गई दसके पूर्वी और दक्षनी हिस्ते में आंसिक बादलल ज्छाए रहने की बात कहीं गई है कि पर्देश के ज्यादातर हिस्सों में इस दवरान जो है आंशिक बादल च्हाहय रहने की बारी सोने की और बिज्ली छमकने की बात जो है वो मौसमिवाग की तरफ से साफ तोर पे कहा गया है मौसम व्याग तरब से यह भी कहा गया है कि पटना और गया में भी धूल बरी आंधी चलने का पूरा अनुमान है इस दवरान हावा की रफतार जो है 20 से 30 किलो मिटर परती घंटे की रफतार से चलने की बात कही गई है परदेश में जिस तरह से मौ मौसम का मिजाज बदला है ऐसे में यह कहा जा रहा है कि बंगाल की खारी में उठे तुफान का असर है हलाकि मौसम के जानकारों ने यह भी बताया है कि इस चक्रवात का असर बिहार को बहुत यानिक बिहार को लोगों को बहुत देखने को नहीं मिलने वाला है इन दिनों कारण अब पर्देश के तापमान में कमी देखने को मिलने वाला है इधर मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अमसार यह बताया गया है कि पर्देश के लगभग 10 जिलों में आंधी पानी की सीती रहेगी साथ यह भी कहा गया कि पूर्वी और पस्टमिन चंपारन क अंधिर पर्देश के साथ साथ जहार खंड की कुछस हिंस्तों में देखने को मिलने वाला कि ती साथ यह बताया गया है कि पहले भी बिहार के उत्रे हिस्सफे में बारिस की सक्रीता रही थी साथ साथ यहीं बताया गया है कि इस दवरान इस तुफान के कारण 16 किलो मीटर परती घंटे की रफ़तार से तुफान सक्रिय होने वाला है लेकिन बिहार में मौसम खुशनुमा बना रहेगा, इन दिनों बिहार के लोगों को गर्मी से छुटकारा मिलने वाला है, निजात मिलने वाला है, और मौसम इस दवरान खुशनुमा बना हुगा भी है, बिहार और बिहार से जुड़ुए और भी इसे इन खबरों के लिए ब बाद